Shweta's Flavours में आप सबका फिर से स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी सा, बहुत ही healthy and nutritious beetroot, carrot and tomato soup. तो मेरे पास जो भी वेजीज़ हैं मैं कोशिश करती हूँ कि मैं soup में ऐड कर दूँ जिससे कि बच्चे इसको ले सकें, अदरवाइज़ तो बहुत ही डिफ़िकल्ट रहता है बच्चों को ये सारी सब्जियाँ खिलाना। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैंने दो कैरेट्स लिए हैं, एक बीट रूट लिया है, एक ब्रोकली ली है और चार पांच मैंने टोमेटोज़ लिए हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही न्यूट्रिशियस है और विद इन नो टाइम ये तैयार हो जाती है। तो सबसे पहले मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से वॉश कर लिया और उनकी स्किन को पील ऑफ कर लिया है। तो इस तरह से मेरा कैरेट और बीट रूट रेडी हो गया है। इनको मैं चॉप कर लूँगी, मोटे-मोटे पीसेस में मैंने इनको चॉप कर लिया है। बहुत फाइन चॉपिंग करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इस तरह से इनको मैं ले लूँगी। और साथ में मैंने लिए हैं टोमेटोज़ एंड ब्रोकली, जिसको मैंने कुकर में डाल दिया है। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है और सारी वेजीज़ को हम कुकर में डाल देंगे और साथ में ऐड कर देंगे इसमें हम around seven fifty M L of water. ये सारी सब्जियाँ अच्छे से इसमें आ जाएँ। और साथ में मैंने इसमें सॉल्ट डाला है और उसके बाद में मैं कुकर बंद करके रख दूँगी गैस पर। करीब चार पाँच विसल्स मैं इसमें आने दूँगी और उसके बाद इसको कूल डाउन होने देंगे। हमारी कोशिश है कि जितना भी हमारा फाइब्रस पोर्शन है वो soup के अंदर इंटैक्ट रहे। तो सबसे पहले तो हम इसको ठंडा होने के बाद में थोड़ा सा ड्रेन ऑफ कर लेंगे। ड्रेन ऑफ करने के बाद में जो भी हमारी वेजीज रह गई हैं इनको हम और थोड़ा कूल डाउन करेंगे और जब ये प्रॉपरली कूल डाउन हो जाएंगी तो इसके बाद में इसको हम निकाल कर अपने ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने पहले पानी स्ट्रेन ऑफ कर दिया और जो बाकी जो भी वेजीज बची थी उसको सब में ब्लेंडर में डाल के मैंने ब्लेंड कर लिया है। तो इस तरह से ये बहुत ही एक फ़ाइन पेस्ट इनका तैयार हो गया है। अगर आप चाहें तो इसको एज it is भी अपने soup में ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसको एक बार और स्ट्रेन कर दूंगी ताकि जो भी सीड्स हैं या जो टोमेटो की स्किन है वो रेजिड्यू भी बिल्कुल भी soup में नहीं आए खाते टाइम में। तो इस तरह से मैंने इसको अच्छे से बीट कर लिया, पूरा स्ट्रेन ऑफ कर लिया। जितना भी थिक मटेरियल था, जितना भी थिक फाइब्रस पोर्शन था वो मैं soup में ऐड करने की कोशिश करूँगी, क्योंकि वो ही सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशियस चीज़ है जिसको हम डिस्कार्ड ऑफ नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे मैंने पूरा इसको स्ट्रेन कर लिया और जहाँ तक कि कुछ भी रेजिड्यू नहीं बचा है, सिर्फ tomato seeds and outer skin बची है। तो इस तरह से अब हमारे पास जो ये soup हमारा रेडी हुआ है, इसका अब हमको करना है फ्लेवर और सीजनिंग को ऐड करने का काम।
तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और बहुत ही क्रीमी soup रेडी हो गया है। इसमें हमें कोई भी स्लरी तैयार करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी कॉर्नफ्लावर वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बेसिक soup है और बहुत ही tasty and nutritious. Look at the colour, बहुत ही अच्छा बना है। इसमें मैंने ब्लैक पेपर ऐड किया है और आप देख सकते हैं कि soup रेडी हो गया है बिल्कुल विद इन नो टाइम। और गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बटर। ये ऑप्शनल चॉइस है, आप बटर ऐड भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। और साथ में मैं इसमें ऊपर से गार्निश के लिए डाल दूँगी थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ, आप भी चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ मिंट लीफ भी आप ऐड कर सकते हैं। और विंटर्स में इस soup को एंजॉय कीजिए, रेलिश कीजिए। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।